नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं धनु राशि के बारे में। जून 2023 का महीना धनु राशि के लिए कैसा जाने वाला है, कौन-कौन सी जगहों पर आपको बड़ा फायदा मिलेगा, कहां-कहां पर आपको बहुत ज्यादा सावधान रहने की जरूरत है, साथ ही साथ कौन सी तारीख आपके लिए बहुत अच्छी रहेंगी और कौन सी तारीख पर आपको विशेष सावधानी रखनी है। हर तरह की डिटेल्स आपको बताने की कोशिश करूंगा, अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले तो ये देख लेते हैं कि क्या ये कुंडली आपके लिए फायदेमंद रहेगी या नहीं रहेगी। देखिए, अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा जो है वो 9 नंबर पर बैठा हुआ है, मतलब कि धनु राशि में बैठा हुआ है, तो डेफिनेटली यहां पर दी गई जानकारी आपके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद रहेगी और ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपकी राशि मतलब कि धनु राशि के लिए है। चलिए देखते हैं जून के महीने में किस तरह से रहेगा स्ट्रक्चर आपकी लाइफ का और कहां पर किस तरह से आपको आगे का रास्ता बनाने में मदद मिलेगी। शुरुआत अगर हम महीने की देखें तो शुरुआत तो बड़ी अच्छी दिखाई देती है, मतलब कि शुरुआत में ही कोई काम अगर आपका अटक रहा है तो वो बनते हुए नजर आता है, इस तरह के योग बन रहे हैं, तो ये तो एक प्लस पॉइंट है कि आप सभी को कहीं ना कहीं फायदा मिलता हुआ नजर आएगा। पॉजिटिव एनवायरनमेंट बनेगा और पॉजिटिव चीजों के साथ महीने की शुरुआत होते हुए नजर आती है। सो ये आप सभी के लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। बट यहीं पर आप सभी को थोड़ा सा पेशेंस रखने की भी जरूरत है। बहुत ज्यादा ओवर थिंकिंग करना या बहुत ज्यादा जल्दबाजी करके कोई काम करना आपको नुकसान देगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। इसीलिए आप सभी को किसी भी तरह की ओवर थिंकिंग नहीं करनी है, किसी भी तरह के स्ट्रेस में अपने आप को नहीं रखना है और जितना हो सके पेशेंस के साथ आगे बढ़ने की कोशिश करिएगा, तो ये आप सभी के लिए अच्छा रहेगा। जितना जल्दबाजी करेंगे उतना ही ज्यादा नुकसान देखने को आप सभी को मिलेगा। इसके बाद यहां पर देखा जाए काम में, कार्यक्षेत्र में कुछ नई चीजें आपकी देखने को मिल सकती हैं। जॉब में कोई परिवर्तन करना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छा समय है, यहां पर आप कोशिश जरूर कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस समय में जल्दबाजी करके जॉब चेंज ना करें या किसी से लड़ाई झगड़ा करके रिजाइन देने की गलती ना करें। अपॉर्चुनिटीज अगर आती हैं तो ठीक है, नहीं आती है तो अपनी तरफ से कोई भी एफर्ट आपको नहीं करना है। Just go with the flow, because ये जो समय चलेगा ये आपका फ्लो के साथ आगे बढ़ने का समय है, भागने का समय बिल्कुल भी नहीं है। पेशेंस जितना रहेगा महीना उतना शानदार जाता हुआ नजर आएगा।
इसके बाद यहाँ पर देखा जाए तो थोड़ा सा आपको एक्सपेंसेस पर कंट्रोल करने की ज़रूरत है। ये जो समय रहेगा ये थोड़ा सा खर्चों को बढ़ाने वाला रहेगा और खर्चे अगर बढ़ेंगे तो चीज़ें थोड़ी सी परेशान करते हुए नजर आएगी। इस तरह के योग बन रहे हैं, इस वजह से आप सभी को थोड़ा सा ज़्यादा सावधान और ज़्यादा ध्यान देने की यहाँ पर ज़रूरत है। इसी के साथ साथ यहाँ पर देखा जाए तो जिस तरह का स्ट्रक्चर यहाँ पर बन रहा है, दो महत्वपूर्ण चीज़ें बिल्कुल क्लियरली देखने को मिलती हैं। धनु राशि, ये जो समय रहेगा, ये जो पूरा महीना रहेगा जून 2023, आप सभी को बच्चों की तरफ से कोई ना कोई परेशानी रह सकती है। तो अगर आप महिला हैं और कंसीव करने की कोशिश कर रहे हैं तो मेरा सजेशन रहेगा कि इस महीने को अवॉइड कर दीजिए, बिकॉज ये महीना अच्छा नहीं है। अगर आप डिलीवरी के लिए कोशिश कर रहे हैं तो मैं ज़रूर कहूँगा कि आपको बहुत स्पेसिफिक डेट पर ही आगे बढ़ना चाहिए। वो डेट्स आपको कुंडली देख करके ही निकलवानी चाहिए, तो वो आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि ये महीना उतना ज़्यादा सूटेबल नहीं दिखाई देता। साथ ही साथ इस समय में अगर आपके ऑलरेडी बच्चे हैं तो आप सभी को थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। बच्चों की तरफ से कोई संघर्ष, कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा ध्यान रखकर इस महीने को आगे बढ़ाने की कोशिश करिएगा। इसके बाद सेहत की यहाँ पर देख ली जाए तो सेहत में देखिए मेंटल स्ट्रेस तो क्लियरली दिखाई देता है। मेंटल स्ट्रेस, तनाव, टेंशन रहेंगी, ये बात तो बड़ी क्लियर है यहाँ पर। साथ ही साथ यहाँ पर देखा जाए तो आपके पार्टनर के साथ भी कोई दिक्कत परेशानी हो सकती है। अगर आप प्यार करते हैं किसी से, रिलेशनशिप है किसी के साथ, तो डेफिनेटली लव एंड रिलेशनशिप में प्रॉब्लम है ही है, ये चीज़ बहुत ज़्यादा क्लियर दिखाई देती है। इसी के साथ साथ अगर आप मैरिड हैं तो मैरिड में भी मैं आपको कहूंगा कि आपको अपने पार्टनर के साथ थोड़ा सा सामंजस्य बनाकर चलने की कोशिश करनी चाहिए। लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग की वजह से इश्यूज ज़्यादा क्रिएट हो सकते हैं, छोटी छोटी चीज़ों पर परेशानियां हो सकती हैं, इस तरह के योग बन रहे हैं। इसी वजह से आप सभी को अपने रिश्तों को खराब होने से थोड़ा सा बचाने की कोशिश करनी चाहिए। यहीं पर देखा जाए तो ये जो समय रहेगा बिजनेस पार्टनरशिप के लिए भी बहुत अच्छा नहीं है, इसीलिए जून 2023 में आप सभी को बिजनेस करने से बचना चाहिए। ये समय बिजनेस ना करके जॉब में आगे बढ़ने का समय काफ़ी ज़्यादा है और जॉब में जितना आगे बढ़ेंगे उतना ही अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिलते हुए नजर आएंगे। अब चलिए एक एक चीज़ को समझ लेते हैं कि कहां कहां पर किस तरह से स्ट्रक्चर जाएगा और कहां कहां पर आपको थोड़ा सा बैलेंस करके चलने की ज़रूरत है। सबसे पहले महीने की शुरुआत, नेचर अगर हम यहाँ पर बात करें तो नेचर के अकॉर्डिंग आप सभी थोड़ा सा स्ट्रेस में ज़्यादा रहेंगे इस पूरे महीने। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। आप सभी को अपने स्ट्रेस को थोड़ा सा रिलीज करने की ज़रूरत है। सो इसीलिए नेचर में और हेल्थ में दो ही चीज़ें जो है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा परेशान करेंगी, वो है आपका स्ट्रेस।
इसीलिए अपने स्ट्रेस को पूरी तरह से ओवरकम करने की कोशिश करिएगा, किसी की बात को अपने मन में ना लगा लें और साथ ही साथ अपना बिहेवियर दूसरों के साथ अच्छा रखने की कोशिश करिएगा, क्योंकि ये समय कर्म के फल का भी समय है आपके लिए और इसी वजह से अगर आपके कर्म खराब हो गए तो वहां पे आपके फल भी खराब हो जाएंगे। तो इसीलिए दूसरों के साथ आदर सत्कार, मान सम्मान पूरा दीजिए और अच्छी भावनाएं रखिए मन में, तो आपके साथ भी अच्छा होता हुआ नजर आएगा। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर करियर और हेल्थ में आपको किस तरह से बैलेंस बना के चलने की जरूरत है। देखिए यहाँ पर देखा जाए तो करियर ग्राफ काफी ज्यादा अच्छा है, no doubt in that. Career में कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं दिखाई देती और करियर में बदलाव के चांसेस बहुत अच्छे हैं। फॉरेन जाना चाहते हैं तो ये समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आप सभी को बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। और साथ ही साथ इस समय में यहाँ पर देखा जाए तो आप सभी के लिए नई अपॉर्चुनिटीज़ के मौके हैं, जॉब में बदलाव के मौके हैं, तो इसीलिए इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा। अपने आप को स्ट्रेस के साथ और फोर्स के साथ आगे न ले जाके फ्लो के साथ आगे ले जाइएगा, तो आप सभी को बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे। एक और चीज़ यहाँ पर जो काफ़ी ज़्यादा हिडन है बट बहुत अच्छी है, प्रॉपर्टी अगर परचेज करना चाहते हैं, किसी भी तरह का लैंड अगर परचेज करना चाहते हैं तो आप बहुत आराम से कर सकते हैं। ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा समय रहेगा। इस समय में आपको अच्छे बेनिफिट्स मिलते हुए नजर आएंगे और ग्रोथ की तरफ आप आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे। देखिए पैसा, एक्सपेंसेस ज़्यादा दिखाई देते हैं, एक्सपेंसेस जाएंगे, पैसा जाएगा, बट अगर यही पैसा अच्छे काम के लिए निकल जाए तो फिर दिक्कत कैसी, तो वहां पर आपको फायदा मिल जाएगा। सो, यहाँ पर करियर ग्राफ में अगर मैं बात करूं तो करियर ग्राफ जो है आपका वो बहुत अच्छा होगा 15 तारीख से। वैसे तो फिफ्टींथ पंद्रह आपका जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट समय है, fifteenth of June 2023 यहां से लेकर के और अगर आप 23 तक का कैलकुलेशन देखेंगे तो ये आपके करियर ग्राफ के लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। 15 से 23 करियर में एक तरह से पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। और स्टार्टिंग में भी अगर मैं बात करूं तो लक का सपोर्ट क्योंकि रहेगा तो 1 तारीख से 5 तारीख तक का जो समय है ये भी आपके करियर के लिए थोड़ा सा पॉजिटिव रहेगा। यहां पर भी आपका काम कहीं ना कहीं बनता हुआ नजर आएगा। सो वन टू फाइव और twenty one, fifteen to twenty three ये समय जो है ये आपके करियर को काफी ज्यादा अच्छे लेवल पर अप्रोच करता हुआ दिखाता है। सेहत के मामले में अगर देख लिया जाए तो सेहत के मामले में एंड ऑफ द समय जो रहेगा, लाइक साल का महीना, सॉरी जून 2023 का जो महीना है वो जब एंड में जाएगा, मतलब कि 25 तारीख के बाद, या आप कह सकते हैं कि 23 के बाद, 23 से लेकर के 29 तक के बीच का समय जो है ये सेहत के लिए थोड़ा सा खराब है। यहाँ पर आपको सेहत में बहुत ज़्यादा सावधान रहने की ज़रूरत है।
आप सभी को किसी भी तरह का स्ट्रेस यहाँ पर ब्लड प्रेशर की बीमारी दे सकता है। आप सभी को किसी भी तरह का स्ट्रेस यहाँ पर माइग्रेन और ओवर थिंकिंग और डिप्रेशन की बीमारियां यहाँ पर दे सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसके अलावा पूरे ही महीने जून 2023 का पूरा महीना गाड़ी चलाते समय बहुत ज़्यादा सावधानी रखनी है। गाड़ी चलाते समय आपको परेशानियां आ सकती हैं, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। और साथ ही साथ आप सभी को ब्लड की बीमारियों पर थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, ताकि आप सभी को प्रिकॉशंस के साथ चलेंगे तो परेशानी नहीं होगी। इसीलिए गाड़ी चलाते समय हेलमेट रखिएगा और किसी भी बीमारी पर डॉक्टर से तुरंत संपर्क कर लीजिएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर बच्चों के लिए स्टडी के लिए समय यहाँ पर कैसा जाता हुआ दिखाई देता है। देखिए, बच्चों की स्टडी के लिए अगर देखा जाए तो ये समय जो है वो थोड़ा सा पॉजिटिव समय है। यहाँ पर नए रास्ते खुलते हुए नजर आएंगे, खासकर अगर आप पीएचडी कर रहे हैं, अगर आप पीएचडी के लिए एनरोल कर रहे हैं तो this is the perfect time, क्योंकि राहु, बुध और गुरु का जो ये कॉम्बिनेशन आपका बना हुआ है ये आपको स्टडी में काफ़ी ज़्यादा मदद करता हुआ नजर आएगा और स्टडी में आपको आगे बढ़ने में, नए सब्जेक्ट्स को खोजने में और अपना रास्ता सही बनाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। So this is the time you should focus on your studies. सरकारी नौकरी के लिए बहुत अच्छा समय है, सरकारी नौकरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं और साथ ही साथ किसी भी तरह की आगे की एजुकेशन में एनरोल करना चाहते हैं, अब्रॉड जाना चाहते हैं तो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा समय यहाँ पर दिखाई देता है आपको, उसमें भी बहुत अच्छे बेनिफिट्स यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। सो फॉरेन जाना तो बहुत अच्छा है, अब्रॉड जाकर के स्टडी करना और भी ज़्यादा अच्छा है, तो उसमें आपको फ़ायदा मिलेगा। अब्रॉड में प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं या इंडिया में प्रॉपर्टी परचेस करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये समय आपका काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। सो ओवरऑल देखा जाए तो हर एक एंगल से इस महीने में पॉजिटिविटी का जो ग्राफ है वो काफ़ी ज़्यादा दिखाई देता है। दो ही चीज़ें जहां पर आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखनी है वो कौन-कौन सी है, तो वो आपका है पहला किड्स और दूसरा partner, KP, kids and partner मतलब बच्चे और आपका लव एंड अफेयर या फिर रिलेशनशिप या फिर आपका शादीशुदा जीवन। यहाँ पर आपको थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है क्योंकि यहाँ पर परेशानियां आने के बहुत स्ट्रॉन्ग चांसेस दिखाई देते हैं। अब यहाँ पर पेरेंट्स और बच्चों के बीच में, मतलब कि आपके और आपके बच्चों के बीच में कब ज़्यादा परेशानियां आ सकती हैं, कौन-कौन सी है वो तारीख है जब मिल सकती है कोई बुरी खबर, या फिर जब आपको अपने बच्चों से कोई परेशानी हो सकती है, या फिर आपको कोई सडन लॉसेस हो सकता है, तो मैं वो तारीख आपको बता रहा हूँ, वो आप नोट कर लीजिएगा प्लीज़, क्योंकि वो तारीख आपकी बहुत ज़्यादा ज़रूरी दिखाई देती है। तो इसीलिए आप नोट करिएगा, ये जो तारीख रहेगी आपकी, ये स्पेशली आपका एक तो रहेगा आपका तेरह तारीख से लेकर के पंद्रह तारीख तक का बीच का समय, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, ये तीन दिन जो है ये आपके लिए थोड़े से ख़राब दिखाई देते हैं। यहाँ पर आपको थोड़ा सा बैलेंस करके चलने की ज़रूरत है। साथ ही साथ यहाँ पर इसके बाद अगर हम थोड़ा सा और देखें तो ये समय आगे जाएगा, सेवनटीन का जो डेट है वो आपको थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान रखना है। सत्रह तारीख को भी आपको किसी तरह से नुकसान देखने को मिल सकता है या फिर कोई गलत खबर आपको देखने को मिल सकती है। और इसी के साथ साथ यहाँ पर अगली डेट अगर देख ली जाए जो कि थोड़ा सा परेशान करने वाली रहेगी और फिर वहीं से राहत की सांस भी देखने को मिलेगी, तो वो आपकी आती है 27 और 28, 27 तारीख और 28 तारीख, 27 एंड 28 जून भी थोड़ा सा हजल और थोड़ा सा परेशान करने वाला रहेगा। ये बहुत क्लियर कैलकुलेशंस हैं, इसको देखिएगा आप भी और समझिएगा, और पूरा महीना इस कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग किस तरह से वेरी कर रहा है वो मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मुझे पता चलेगा कि आपको कहाँ कहाँ पर आगे वाले महीनों में भी ध्यान रखना है। सो यहाँ पर देखा जाए तो हेल्थ हो गया, वेल्थ हो गया, फैमिली हो गई, फाइनेंस हो गया, प्रॉपर्टी हो गई, ओवरऑल हो गया, सारा मैंने आपको क्लियरली एक्सप्लेन कर दिया है कि कहाँ कहाँ पर महीना किस तरह से मूव करेगा, किस तरह से फ़ायदा देगा, किस तरह से नुकसान देगा। अब चॉइस आपकी है, महीना आपके हाथ में है, कर्म आपके हाथ में है। आप अगर इसके अकॉर्डिंग संभल संभल कर चलेंगे तो परेशानियों से बचे रहेंगे, और अगर आपने थोड़ा सा भी लापरवाही कर दी तो 100% नुकसान यहाँ पर होता हुआ दिखेगा। देखिए ये महीना जो है ये ओवर कॉन्फिडेंस को दिखाता है बेसिकली कि आप कहीं ना कहीं ओवर कॉन्फिडेंस में रह करके अपना नुकसान करते हुए नजर आएंगे। अपने आप को बड़ा समझना और अपने आप को महत्वपूर्ण समझना, ये दो गलतियां गलती से भी ना करें, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। नहीं तो जो एक अच्छा खासा लक का सपोर्ट आपको मिल रहा है वो भी आपसे छिन जाएगा और परिस्थितियां आपके विपरीत होते हुए नजर आएंगी। सो इसीलिए अपने अच्छे समय को खराब होने से बचाइए, अपने आप को बैलेंस करिए और इस महीने को और ज़्यादा अच्छे तरीके से निकालने का प्रयास ज़रूर करिएगा। इसके अलावा कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, कोई भी डाउट रह जाता है और समझना चाहते हैं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर दीजिएगा, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। इसके अलावा वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा और जहां जहां पे भी कुंडली को, इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं जरूर शेयर कर दीजिएगा। और अपनी कुंडली के अकॉर्डिंग जानना चाहते हैं और पूछना चाहते हैं कि आपका महीना कैसा रहेगा, आपका आने वाला समय कैसा जाएगा, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।